नमस्कार दोस्तों, क्लास सेवन्त, महारा स्टेट बोर्ड, मैथेमेटिक्स, चाप्टर नमबर शिक्स, इन्डेसेस इसमें अभी फर्स्ट जो पॉइंट है, वो है बेस एंड इन्डेक्स तो वीडियो शुरूर करने से पहले आप सभी को अनुरुद हैं कि चानल को सबस्क्राइब करें अगर वीडियो आपको सच में ही अच्छे लग रहे हैं तो उसे लाइक करें अगर अच्छे नहीं लग रहे हैं तो डिसलाइक भी करें तो उसे जो की इंपरूग किया जा सकता है और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें और बेल आइकान प्रेस करें जिससे की आपको आने वाले वीडियोज के नोटिपिकेशन्स मिल जाएं तो सबसे पहले जो पॉइंट है वो है बेस एंड इंडेक्स तो बेस और इंडेक्स क्या होता है देखिए अगर कोई नमबर सबस्पोस त्री नमबर है उसे हमें फॉर टाइम्स लिपकर मल्टिप्लाई करना है किसी नमबर को सबस्पोस त्री नमबर ले लिया उसे फॉर टाइम्स हमें मल्टिप्लाई करना है तो 3 into 3 into 3 into 3 अब 3 जो है वो यहाँ पर base हो जाएगा और इसे हमने कितनी बार multiply किया है 4 बार 4 times तो यह होगा index और 3 जो है वो होगा base अगर 1 है तो हम इसे index कहेंगे और अनेक हैं एक से ज़्यादा है तो उसे हम कहेंगे indices तो chapter में indices के वारे में ऐसे बहुत सारे जो index हैं बहुत सारे numbers के उनके बारे में हम पढ़ेंगे तो इसलिए यहाँ पर indices चप्टर का नाम है अब 3 raise to power 4 मतलब 3 को 4 times लिखकर हमें multiply करना है अब इसके उल्टा suppose 4 का हमने cube ले लिया अब हर बार इसी काई उल्टा लेना है इसे नहीं है 2 raise to power 10 भी हो सकता है 3 raise to power 7 भी हो सकता है कोई भी तो अगर 4 का cube हुआ तो देखे इंडेक्स अगर 3 है तो उसे हम कहते हैं cube और इंडेक्स अगर 2 है तो उसे हम कहते हैं square तो 4 का अगर cube है तो 4 को हमें 3 times लिखकर multiply करना है तो अब इसकी value क्या आएगी देखो 4 into 4 4 for the 16 16 for the 64 तो 4 cube की जो value आती है वो आएगी 64 अब 4 का square तो 4 का हमें 2 भार multiply करना है 2 times 4 into 4 4 for the 16 अब 3 raise to power 4 की value क्या आएगी देखो 3 into 3 9 9 into 3 27 27 3 is 81 तो इसे हम और अलग एक और तरीके से multiply कर सकते है 3 into 3 9 3 into 3 9 9 into 9 81 तब ये होगी 3 raise to power 4 की value तब 3 into 3 into 3 into 3 into 3 इसे हम 3 raise to power 4 का multiplication form कहेंगे 3 raise to power 4 ये होगा index form 3 हो जाएगा base और 4 हो जाएगा index तो यही concept के आदार पे practice set 26 हमें solve करना है practice set 26 question number 1 क्या देखे complete the following table अब table में हमें क्या का लिखना है पहले तो दिये है serial numbers index, indices, base, index, multiplication form और value तो अब दिखें multiplication form यहाँ पे है indices जो numbers है 3 raise to power 4 एक हमें example यहाँ पे दिया गया है indices अगर 3 raise to power 4 है तो 3 होगा base, 4 होगा index multiplication form में जो base होगा 3 वो 4 times multiply होगा 3 into 3 into 3 into 3 और जो value होगी इन सभी का multiplication करने के बाद value आ जाएगी 3 into 3 9, 9 into 3 27, 27 into 3 81 अब वैसे ही 16 cube हमें solve करना है तो 16 base होगा, index होगा 3 multiplication form होगा 16 को 3 times 16 into 16 into 16 अब 16 into 16 16 का square अगर पता है तो आप directly लिखिये और उसे 16 से multiply करिए अगर नहीं पता है तो 16 को 16 से multiply करिए तो जो answer होगा 256 हमें मिल जाएगा तो 256 को फिर 16 से multiply करना है तो हमें 16 का cube जो है वो मिल जाएगा तो 66 जा 96 बारो 9 16 5 जा 80 प्लस 9 89 बारो 8 16 2 जा 32 प्लस 8 40 4096 तो हमें याप लिखना है answer 4096 अब जो थर्ड क्वेशन है इसमें base दिया गया है और index दिया गया है तो बागी के column हमें feel करना है तो minus 8 base है तो हमें लिखना है minus 8 index 2 है तो यह होगा square तो minus 8 का square मतलब minus 8 into minus 8 minus into minus plus 8 into 8 64 8,8,64 यह हो गया इसकी value अब जो question number 4 है इसमें हमें यहाँ पे value एक दी गई है और multiplication form दिया गया है तो 3 by 7 into 3 by 7 into 3 by 7 into 3 by 7 4 times है तो 3 by 7 जो होगा वो होगा base और index होगा 1,2,3,4 4 times और index 4 में होगा 3 by 7 base bracket raise to power 4 तो 3 by 7 raise to power 4 हमें इसे ऐसे read करना है अब जो इसे umे लिए कर होगा अब अब जो value find करने है इसके लिए हमें multiply करना होगा minus into minus plus 13 का square जो होता है वो 169 होता है तो 13 into 13 169 into 13 into 13 अब देखिए इन दोनों का multiplication इन दोनों का multiplication 169 169 फिर इनका multiplication करिए तो इन चारो numbers का हमें multiplication मिल जाएगा वो हमें यहाँ पर लिखना है तो 169 into 169 तो multiplication आपको simply आता है होगा तो इसलिए हम इसका answer direct लिखेंगे तो जो answer आ रहा है हो 28,561 तो हम यहाँ पर लिखेंगे 28,561 तो यह वह question number one question number two है देखे find the value हमें value find करने है तो 2 raise to power 10 की value तो 2 को हमें 10 times लिखकर multiply करना होगा तो 1,2,3,4,5,6,7,8,9 और 10 2 into 2,4,4 into 2,8,8 into 2,16,16 into 2,32,32 into 2,64,64 into 2,128,128 into 2,256,256 into 2,256,256 होगा 512,512 into 2,1024 अब अगर ऐसे नहीं आएगा तो फिर क्या करना है 2 into 2,4,4 into 2,8,8 into 2,16,16 into 2,32 फिर 8 into 2,2 into 2,4,4 into 2,8,8 into 2,16,16 into 2,32 फिर 32 का multiplication आप 32 के साथ करिए अंसर हमें 1024 मिल जाएगा अब जो second question है वो है 5 cube 5 का cube मतलब 5 को हमें 3 times लिखकर multiply करना है तो 5 into 5, 25, 25 into 5, 25 5 is a 125 3rd question है minus 7 raise to power 4 minus 7 को हमें 4 times लिखकर multiply करना है तो minus 7 into minus 7 into minus 7 into minus 7 into minus 7 4 times multiply करना है तो minus into minus plus 7 into 7, 49 minus into minus plus 7 into 7, 49 अब 49 का multiplication, 49 के साथ अब 49 का multiplication हमें ऐसे भी कर सकता है 49 into 49 को लिखके 50 minus 1 और एक जिरह यहां पर लिखके 5, 9, 45, borrow 4, 5, 4, 20, plus 4, 24, minus 49 तो यहां पर लिखना है तो यहां पर लिखना है 2, 4, 0, 1 2, 400, 1 अंसर आ जाएगा सब्रेक्शन करने के बाद देखे 50 है और 49 तो इनका सब्रेक्शन 0, 1 होगा और 2, 4, 0, 1 तो आंसर 2, 4, 0, 1 अब जो नेक्स्ट क्वेशन है वो मैनस 6 का क्यूब तो मैनस 6 into minus 6 into minus 6 3 ताइम समय मुल्टिप्लाई करना है तो पहले इन दोनों का मुल्टिप्लाई फिर मैनस 6 ही मुल्टिप्लाई minus into minus plus 6 into 6 36 into minus 6 अब plus into minus minus होगा 36 को 6 से मुल्टिप्लाई करिए तो 216 आ जाएगा 6 शिख्जा 36 बौरो 3 3 शिख्जा 18 प्लस 3 21 तो आंसर होगा minus 212 नेक्स्ट क्वेशन है क्वेशन नमबर 5 9 क्यूब तो 9 को हमें 3 टाइमस लिखकर मुल्टिप्लाई करना है तो 9 into 9 81 into 9 9 वंजा 9 9 एट जा 72 अंसर होगा 729 नेक्स्ट क्वेशन है 8 रिस्टू पावर 1 अब 8 रिस्टू पावर 1 हाँ यह देखे किसी भी नमबर का अगर एक्सपोनेंट नहीं है इंडेक्स कोई भी नमबर नहीं है तो 1 ही होता है उसका एक्सपोनेंट तो 8 रिस्टू पावर 1 मतलब 8 को 1 टाइम्स लिखकर मल्टिप्लाई करना है तो 1 टाइम्स तो 8 ही आएगा तो 8 रिस्टू पावर 1 को हमें लिखना है 8 नेक्स्ट कोशन देखे 4 उपन 5 रिस्टू पावर 3 4 बाइ 5 को 3 टाइम्स मल्टिप्लाई करना है तो 4 उपन 5 इंटो 4 उपन 5 इंटो 4 उपन 5 तो मल्टिप्लिकेशन हम जब करते हैं तो मल्टिप्लिकेशन निम्रेटर का निम्रेटर के साथ डिनॉम्रेटर का डिनॉम्रेटर के साथ होगा तो 4 फोर्जा 16 16 फोर्जा 64 divided by 5 इंटो 5 उपन 5 25 इंटो 5 125 नेक्स्ट कोशन है minus 1 by 2 bracket raise to power 4 तो minus 1 by 2 का power 4 है तो minus 1 by 2 को हमें 4 times लिक्कर multiply करना है तो minus 1 by 2 into minus 1 by 2 into minus 1 by 2 into minus 1 by 2 तो minus into minus plus plus into minus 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 into plus sorry minus into minus plus फिर से एक बार देकि minus into minus plus plus into minus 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 into minus plus या फिर इन दोनो इन दोनो का multiplication करिए minus 1 into minus 1 plus 1 2 into 2 4 into minus 1 into minus 1 plus 1 2 into 2 4 1 into 1 1 divided by 4 into 4 16 तो answer होगा 1 upon 16 तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों आगे का जो portion होगा वो हम next वीडियो में cover करेंगे इसमें हमें मतलब आगे के portion में हमें square and cube यह point हमें देखना है और कुछ multiplication of indices with same base formulas हैं कुछ rules हैं वो हम समझेंगे फिर practice set के question solve करेंगे तो एक एक rule हम समझेंगे rule wise और फिर उसके हम question solve करेंगे तो जिससे की आपको यह rule जो है आगे के आने वाले जो rule है वो बहुत important है indices आगे की classes के लिए तो ठीक है thank you दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए